कर्नाटक की राजनीति में एक बार फिर उठा पटक की स्थिति बनती नजर आ रही है। विधानसभा चुनाव के बाद से मुख्यमंत्री सिद्धारमैया और डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार के बीच टकराव की स्थिति है। इसकी वजह यह है कि डीके शिवकुमार की नज़र एक बार फिर मुख्यमंत्री सिद्धारमैया की कुर्सी पर है। दूसरी ओर डीके शिवकुमार को चुनौती देने के लिए सिद्धारमैया भी पार्टी में उनके लिए बड़ी मुसीबतें खड़ी करते नजर आ रहे हैं, जिसके चलते कांग्रेस आलाकमान के लिए कर्नाटक एक बार फिर नई चुनौती बन सकता है। इस मामले पर राहुल खड़गे लगातार बैठकें कर रहे हैं। कर्नाटक में कांग्रेस की सत्ता डगमगा रही है। एक और राज्य से कभी भी कांग्रेस का सफाया हो सकता है। सीएम सिद्धारमैया और डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार के बीच तलवारें खींच चुकी है। दोनों नेता एक दूसरे को नीचा दिखाने और एक दूसरे की कुर्सी छीनने के लिए नई नई तरकीबें या साजिशें रच रहे हैं। दरअसल दोस्तों, तीन सीटों वाले कर्नाटक विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की बड़ी जीत का सहरा पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और उप मुख्यमंत्री डीके शिवकुमार के सिर बांधा गया था। वे कांग्रेस के अंदर इतने ताकतवर होकर उभरे थे कि तेलंगाना से लेकर हिमाचल तक जब भी कांग्रेस मुसीबत में आई तो डीके शिवकुमार संकट मोचक बनकर खड़े हो गए। लोकसभा चुनावों में मुख्यमंत्री सिद्धारमैया की चली तो टिकट बंटवारे में डीके का दबदबा भी कोई नकार नहीं सकता, लेकिन 2024 लोकसभा चुनाव नतीजे कांग्रेस की उम्मीदों पर पानी फेरने वाले रहे, जिससे डीके को विधानसभा चुनाव में वोकालिंगा समुदाय का वोट कांग्रेस को दिलाने का श्रेय मिला। उसी वोकालिंगा क्षेत्र में कांग्रेस बुरी तरह हार गई। डीके शिवकुमार 2024 लोकसभा चुनाव में बड़े बड़े दावे कर रहे थे, लेकिन यहां तक कि डीके अपने भाई डीके सुरेश की भी सीट बेंगलुरु ग्रामीण नहीं बचा सके। दरअसल वोकालिगा समुदाय के विश्व वोकालिगा महास्थानम के प्रमुख स्वामी चंद्रशेखर ने सिद्धारमैया को सीएम की कुर्सी डीके शिवकुमार को देने की सलाह दे डाली। उन्होंने यह बयान कैंपा गोंडा जयंती समारोह में उस समय दिया जब मंच पर शिवकुमार और सिद्धारमैया दोनों मौजूद थे। दूसरी ओर स्वामी निर्मलानंद ने भी डीके शिवकुमार को सीएम बनाने की बात कही। बता दें कि कर्नाटक के डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार वोकालिगा समुदाय से आते हैं और विधानसभा चुनाव के दौरान मठ की ओर से कांग्रेस को खुले तौर पर समर्थन मिला था। और यह भी माना जा रहा है कि ओल्ड मैसूरू इलाके में कांग्रेस को वोट देने की अपील का पार्टी को बड़ा फायदा हुआ था। ऐसे में वोकालिगा समुदाय के संतों द्वारा डीके शिवकुमार को सीएम बनाने की पैरवी करना सिद्धारमैया के लिए चुनौतीपूर्ण माना जा रहा है, क्योंकि समुदाय को कांग्रेस का अहम वर्ग माना जाता है। दूसरी ओर मुख्यमंत्री सिद्धारमैया के करीबी मंत्रियों ने डीके शिवकुमार को झटका देने की कोशिश में बड़ा बयान दिया है।
सिद्धारमैया के समर्थक मंत्रियों में के एन राजन्ना, बीजेड जमीर अहमद खान और सतीश जरकीहोली ने तीन डिप्टी सीएम पद की मांग की है। माना जा रहा है कि यह इसलिए किया गया है जिससे डीके शिवकुमार की राजनीतिक पावर को कम किया जा सके और वे सिद्धारमैया को चुनौती न दे सके। क्या कहना है आपका इस पर कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताएं। धन्यवाद। जय हिंद।